नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Prime Cinema Reviews पर, जहां हम लाते हैं आपके लिए ताजगी भरी फिल्म रिव्यूज और एक्सक्लूसिव अपडेट्स। आज हम बात करने वाले हैं इस साल की सबसे ज्यादा प्रतीक्षित हॉरर कॉमेडी फिल्म भूल भुलैया 3 की। जी हां, एक बार फिर से रूह बाबा के रहस्यमय और मजेदार सफर पर हम सब साथ हैं। क्या इस फिल्म में पहले से ज्यादा डर और हंसी है? क्या इसके ट्विस्ट और टर्न आपको सीट से बांधे रखते हैं? और क्या ये फिल्म पिछली कड़ी की तरह ही दर्शकों की उम्मीदों पर खरी उतरती है? सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। भूल भुलैया 3 की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पिछली फिल्म का अंत हुआ था, लेकिन इस बार इसे एक नया मोड़ दिया गया है। इस बार कहानी एक और रहस्यमय महल की तरफ बढ़ती है, जहां कुछ अदृश्य शक्तियां एक बार फिर दर्शकों का ध्यान खींचने के लिए तैयार हैं। कहानी में रूह बाबा Kartik Aaryan को एक नई चुनौती का सामना करना पड़ता है, जब उसे इस महल में अजीबो-गरीब घटनाओं का सामना करना पड़ता है। ये महल डर और हंसी का बेजोड़ मिश्रण है, जहां दर्शकों को एक बार फिर से रोमांचक ट्विस्ट और टर्न देखने को मिलते हैं। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, कई ऐसे राज सामने आते हैं जो आपको हैरान कर देंगे। क्या रूह बाबा उन रहस्यों का पता लगा पाते हैं? क्या वो इन भूतिया घटनाओं का सामना करके उन्हें सुलझा पाते हैं? ये सब जानना वाकई दिलचस्प है। अब बात करते हैं फिल्म के परफॉर्मेंस और एक्टिंग की। रूह बाबा के किरदार में Kartik Aaryan ने इस बार भी जान डाल दी है। उनकी कॉमिक टाइमिंग दर्शकों को खूब गुदगुदाती है, तो वहीं डर को मजेदार अंदाज में पेश करने की उनकी कला उन्हें एक कदम और आगे ले जाती है। उनकी एक्टिंग देखकर ऐसा लगता है जैसे रूह बाबा का किरदार उनके लिए ही बना हो। इसके अलावा सपोर्टिंग कास्ट जैसे कि राजपाल यादव, संजय मिश्रा और अन्य कलाकारों ने भी अपने अपने किरदारों को शानदार ढंग से निभाया है। सभी कलाकारों ने मिलकर फिल्म के मनोरंजन को और बढ़ा दिया है और एक्टिंग डिपार्टमेंट में फिल्म काफी मजबूत साबित होती है। अब बात करते हैं निर्देशन और टेक्निकल एस्पेक्ट्स की। फिल्म का निर्देशन बहुत ही मजेदार और प्रभावी है। निर्देशक ने पिछली फिल्मों की तरह हॉरर और कॉमेडी का सही संतुलन बनाए रखा है। यहाँ कहानी को इस तरह से प्रस्तुत किया गया है कि एक पल में आप हंसते हैं तो अगले ही पल में डर जाते हैं। सिनेमैटोग्राफी भी शानदार है, जो महल और इसके आसपास की लोकेशंस को बेहतरीन ढंग से दिखाती है। हर सीन में एक हॉरर टच है, जो फिल्म के डरावने माहौल को और भी मजबूत बनाता है। साथ ही बैकग्राउंड म्यूजिक और साउंड इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है, जो फिल्म के हॉरर एलिमेंट्स को और भी प्रभावी बनाता है। फिल्म का मनोरंजन काफी अच्छा है, लेकिन कुछ कमजोरियां भी हैं।
कहानी के कुछ हिस्से खींचे हुए लगते हैं और कई दर्शकों को लग सकता है कि कुछ सीन जरूरत से ज्यादा लंबे हैं। जहां पिछली कड़ियों में सस्पेंस का स्तर ऊंचा था, वहां इस बार कुछ जगहों पर सस्पेंस की कमी महसूस होती है। साथ ही अगर आप पिछले पार्ट के बड़े फैन हैं तो हो सकता है कि इस पार्ट में कुछ सीन आपकी उम्मीदों पर खरे न उतरें, लेकिन ये छोटी मोटी कमियां फिल्म के अनुभव को ज्यादा प्रभावित नहीं करती। तो दोस्तों, अगर आप हॉरर कॉमेडी के फैन हैं और भूल भुलैया फ्रेंचाइजी के पिछले पार्ट्स पसंद करते हैं तो ये फिल्म आपके लिए एक शानदार अनुभव साबित होगी। रोमांच, हंसी मजाक और मिस्ट्री, ये सब एक साथ मिलकर इसे एक संपूर्ण मनोरंजक पैकेज बनाते हैं। इसके अलावा फिल्म की कहानी में थोड़े ट्विस्ट और टर्न भी हैं जो आपको आखिरी तक बांधे रखते हैं। तो अगर आप एक हॉरर कॉमेडी का मजा लेना चाहते हैं तो भूल भुलैया 3 को मिस न करें और इसे एक बार जरूर देखें। और देखने के बाद हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू भूल भुलैया 3 का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारे आने वाले सभी लेटेस्ट रिव्यूज आपको सबसे पहले मिलें। हमसे जुड़े रहें और देखते रहें Prime Cinema Reviews. धन्यवाद और मिलते हैं अगले रिव्यू में।